हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ मिनी वनीला cup cake की रेसिपी, जो बहुत ही इजीली कॉफ़ी वाले कप में आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इनको कट करके दिखा देती हूँ और इनका स्पंज आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, अंदर से ये कितनी स्पंजी है और इसकी सॉफ्टनेस आप देख सकते हैं, कितनी सॉफ्ट है ये ये देखिए। तो चलिए आज हम इसी केक की रेसिपी बनाना सीख लेते हैं। तो इसके लिए हम एक बोल में रखेंगे छन्नी, जिसमें हम डाल रहे हैं एक कप मैदा और एक कप मैदा के हिसाब से हम यहाँ पर डाल रहे हैं आधा कप चीनी। तो चीनी आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं। तो हम दोनों को ही साथ में लेकर के अच्छे से छान लेंगे ताकि ये एकदम फाइन ये छन जाए, इसमें कोई फुटकी वगैरह ना रहे या कुछ भी हो वो ना रहे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही। दही आपको फ्रेश लेना है और एक चौथाई कप हम डालेंगे यहाँ पर ऑयल। आप ऑयल की जगह बटर या घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच हम डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर और एक छोटी चम्मच ही हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। दोनों को आपको बराबर क्वांटिटी में डालना है और अब इनको आपको अच्छे से मिक्स करते हुए इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक बैटर तैयार करना है। तो पानी आवश्यकता अनुसार थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, क्योंकि इसका बैटर ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो इस तरह से हम बीच बीच में पानी डाल करके बैटर तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसका एक स्मूथ बैटर तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कुछ बैटर इस तरह से तैयार हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच vanilla essence. तो ये इजीली मार्केट में मिल जाता है, अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। तो ये दो कलर में आता है, एक तो ये ट्रांसपेरेंट कलर है, एक जो डार्क ब्राउन कलर होता है उस कलर में भी आता है। तो यहाँ पर मैंने लिए है कॉफ़ी के मग, या इसको आप डिस्पोजल ग्लास भी बोल सकते हैं। तो इसमें हम आज केक बनाने वाले हैं, तो बहुत ही ईजिली बन जाते हैं, ना ही चिपकते हैं। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, ना ही ऑयल की ग्रीसिंग करनी है, ऐसे ही आपको जो बैटर है आपको भरना है। हाँ, यहाँ पर याद रखने वाली बात, बैटर आपको सिर्फ हाफ ही भरना है, यानी कि आधा कप ही भरना है, क्योंकि जब ये फूलते हैं ना तो ये एकदम ऊपर तक आ जाएंगे। अगर आप ज़्यादा भर देंगी तो ये किनारे से बह जाएंगे और इनका शेप बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पर हम चारों कप में बैटर भर लेते हैं। बैटर भरने के बाद हम इन सभी कप को हल्का हल्का सा टैप कर देंगे ताकि इसमें अंदर जितनी भी एयर हो वो निकल जाए। तो हमने इन सभी को टैप कर दिया है। अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना डालें, या आप चाहे तो इसकी जगह टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं या कुछ भी ना डालें। तो यहाँ पर मैं सभी में थोड़ा सा अच्छा लुक देने के लिए इसमें पिस्ता और बादाम डाल रही हूँ।
तो cup cake बनाने के पहले, बैटर बनाने के पहले मैंने तैयारी कर दी थी। एक कढ़ाई में मैंने करीब एक कप डाला था नमक और इसमें मैंने इस तरह से जाली रखी थी। अगर आपके पास जाली नहीं है तो आप कोई भी प्लेट ले लें या कटोरा ले लें, इसको उल्टा करके रख दें और मैंने ढक्कन बंद करके इसको 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख दिया था। तो ये प्री हीट हो चुका है। तो इसमें हमने जितने भी कप भर करके रखे हुए हैं उन कप को हम इसके ऊपर अच्छे से सेट कर देंगे और इसकी लिड को ढक देंगे। और अब आपको 25 से 30 मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको अच्छे से बेक करना है। तो करीब 10 मिनट हो चुके हैं। तो मैं एक बार बीच में इसको थोड़ा सा मैं चेरी ले रही हूँ, बीच बीच में इसको रख दूँगी ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो उस टाइम ही हम रख सकते थे, लेकिन वो चेरी जो है पतला बैटर होने की वजह से नीचे डूब जाती, इसलिए मैं थोड़ी देर बाद ही रख रही हूँ। तो गाइस करीब 30 मिनट हो चुके हैं और अब हम एक टूथपिक की मदद से चेक कर लेते हैं कि जो बैटर है अंदर चिपक तो नहीं रहा है। तो देखिए बिल्कुल बैटर नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब है कि जो केक है अंदर तक पक चुका है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इस तरह से हम चाकू से इसकी किनारी को चलाएंगे और अब हम इन केक को निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी स्पंजी केक है। तो इस तरह से हम दूसरा केक भी निकाल लेते हैं। आप चाहे तो सीजर की मदद से इसको कट कर लीजिए, तो थोड़ा बहुत जो शेप बिगड़ गया था वो नहीं बिगड़ेगा। तो ये देखिए एकदम स्मूथ केक निकल करके तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं इसका स्पंज देखिए आप कितनी स्पंजी है। तो इसी तरह से हम सारे केक निकाल लेंगे। तो गाइस हमने सारे केक निकाल लिए हैं। तो चलिए अब मैं आपको इन केक को कट करके दिखाती हूँ कि ये अंदर किस तरह से हैं, कितने स्पंजी हैं। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा आप देख रहे हैं ना, ये चाकू की वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है इसकी जो लेयर है। तो चलिए हम केक को कट कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने अंदर से स्पंजी सॉफ्ट केक बना है, आप देख सकते हैं। देखने से ही आपको पता चल रहा होगा ना कितने सॉफ्ट है ये। तो आप इन केक को बच्चों के लिए फटाफट बना सकते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं ये मिनी cup cake. तो आप इसमें मन मुताबिक फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, जो भी फ्लेवर आप पसंद करते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया केक बन करके तैयार हो गया है। तो आप भी इसको ट्राई करिए, बहुत अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।